तो गैस मैं हुएं की तोर आप दिख रहे हैं रिस्लिंग फैंस नाइटवक सुरु करते हैं अपनी बातों को सबसे पहले लिफ मॉर्गें से तो आप सब को मालूम होगा कि लिफ मॉर्गें हो चुकी है अरेस्ट किन रीजन्स की वज़ा से ये भी आपको मालूम है ड्रग्स को लेकर बहुत तगड़ी तरीका सब डेट वगरा निकल के सामने आ चुकी है यह पहले हम लोग कवर कर लेते हैं यहां पर दो अपडेट से एक फाइट फुल की तरफ से और एक पी डबिंग सार्ट की तरफ से तो पहले फाइट फुल की रिपोर्ट देख लेते हैं फाइ कि डबिडड़ी में बैक्स्टेज कोई भी हीट नहीं है लिफ मॉर्गन को लेकर सब लोग सोच रहें कि ठीक है भाई क्या दिकत है क्योंकि वैसे भी डबिड़ी से लीफ पर थी करेंटली एक्टिव हो थी नहीं तो ऐसा नहीं है कि डबिड़ी को अपने कोई प्लैंस हो रही है रोमन रेंज के साथ एक बीच हो रही है और साथ में देखा जिम्यों के साथ कई बार हो चुकी है तो अभी लिफ मॉर्गन किसी भी क्रेटिव प्लैन का पार्ट नहीं थी तो इसलिए चीज उतनी जादा सीरियस नहीं ली जा रही है डबिड़ी के अंदर करेंट अब हो सकता है कि यह ताइटल मैच हो अब हो सकता है कि यह ताइटल मैच हो और अभी के साथ से इस अरेस्ट वगरा कि वज़ा से किसी भी तरीके से कोई भी अफेक्ट इनके प्लैंस को पर नहीं परेगा नहीं अभी परा है तो यह जो एक मैसिव अपडेट है कि लिफ मॉर्गन को डबिड़ी में कोई नुकसान नहीं होने वाला है इस अरेस्ट की वज़ा से मेंली वह इसलिए सेफ हैं क्य नहीं तो यहां पर हो सकता है कि वो टाइटल मैच हो क्या लगता आपको क्या मैच हो क्या नहीं बागी यह है करेंटली लिफ मॉर्गन की फूरी सिच बसन आगे बढ़ते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अपनी जिरी हुई है कोडी रोट्स एंड डबी डबी को लेक होगा किसी भी कंडिशन में वो तो चलो डबी डबी को विक्स करना ही है डबी डबी ट्वीट करती है कहती है रिमेंबरिंग जॉन हुबर नोन तो डबी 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 फैंस एज लुक हार पर तोड़े ऑन हिस बढ़ते हैं तो आज अपने बढ़ते को सेलिब्रेट कर पाते तो कुछ इस तरीके से ट्रब्यूट पे करते हैं कोडी रोट्स लुक हार पर को यानि की जॉन हुबर को तो अभी के इस आप से हमारी तरफ से भी अपनी तरफ समलोग बड़े विसस दे देंगे हैवी बड़े बोलने का मुझे नहीं लगता है कि कोई जादा सेंस बनेगा अगली स्टोरी के बारे में जो कि है कैरियन क्रॉस को लेके आज आपने अगर स्मैक डाउन देखा होगा तो आपने देखा होगा कि कैरियन क्रॉस का एक विजनेट जो है रन हुआ एंड उससे देखके कुछ फैंस हाइप हो गए पहले में आपको एक रिपोर्ट बताई थ आज कि स्मैक डून के प्रोमो को देखके उस विजनेट को देखके आपका आइडिया लग गया होगा अब ऐसे में माने जा रहे है कि प्लैंस बहुत ही जादा अच्छे हैं बूचर का फिर से कहना है कि डवी डवी बहुत मैसिव प्लैन कर रही है कुछ केरिन क्रॉस के लि कर रही हो तो बाकि अभी के साबसे फैक्सन कंफर्म तो नहीं है लेकिन अगर कुछ कंफर्म है तो वह यह है कि कैरन क्रॉस को जो पुस मिलने वाला है वह काफी मैसिव होने वाला है साथ में एक और इंट्रस्टिंग चीज यह भी नोट करीगे रिसेंटली कि रेम स्टीर क करते थे जिसको भी हराते थे वह अपने मैस के बात बदल जाता था बदलने का बतल यह नहीं की चैन्ज पूरा हो जाएगा वह वह चैंज कर लिता था अपने आपको इन सेंस आफ की उसके अटिटूट वगरा में काफी मैसिव चीन्ज देखने को मिलता था यह चीज हमने के साथ देखिए यह चीज हमने देखी है मिज के साथ यह होते हुए पहले देखी डबी डबी के अंदर तो में भी वह सेम एंगल कर और करी गई नोट करी तो मुझे लगा एक बद आपको भी चीज के बारे में आब्यर करा देतें आगे बढ़तें करते हैं अपनी आखरी यह स्टोरी के बार में दिक्体ि के स्मग के वहां के अपर वाली वो एकर व सुनी डेखते हैं, इसके पीछे का क्या रिजन था तो मैं आपको बता दू कि यह फोर सेडविंग है करेंटली एंड यह चीज आगे होने वाली है ऐसा नहीं कहरा मैं कि सोलो सिकवा नेक्स्ट ट्राइबल चीफ बनेंगे क्योंकि I don't think कि डवी डवी ऐसा कुछ करेगी एक और ट्राइबल चीफ अच्छा का सबनेगा ट्राइबल चीफ तो मैं हूँ फिर नवी रोमन खुद इस बात को कह रहे है तो या तो डोमन कोई गेम खेर रहे है और अगर गेम नहीं भी खेर है तो अभी यही यह चीफ वाली जो बात है यही रोमन रेंस और सोलो सिकवा के मैच के लिए बिल्ड क डबी ना आइडिया हमें दे दिया है कि आगे क्या होगा सोलुसी को आगे साथ में भी दोजा चौबीस या पच्चिस में अभी के इसाप से गया है यह कुछ अपडेट से इस वीडियो के लिए आई होप सो आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो मिलो तो वीडियो को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें चैनल को ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी असी डेवी डेवी की न्यूज रूमर अपडेट सब कुछ सबसे पहले मिलते रहे फॉलो कर सकते आप लोग चाह कर सकते हैं अगले वीडियो में